हेलो बच्चों, आज का हमारा टॉपिक है प्रतिशत संगठन। प्रतिशत संगठन क्या होता है स्टूडेंट्स? यदि आपको कोई भी एक यौगिक दिया गया है और उस यौगिक में एक से अधिक तत्व उपस्थित हैं और आपसे पूछा जाए कि किसी एक तत्व का उस यौगिक में कितना प्रतिशत है, उसे आप प्रतिशत संगठन कहते हो। जैसे कि मान लीजिए कि हमारे पास में एक यौगिक है Na2SO4 और आपसे पूछा जाए कि इस यौगिक में सोडियम यानी कि Na का प्रतिशत कितना है, सल्फर का प्रतिशत कितना है और ऑक्सीजन का प्रतिशत कितना है, तो आप किस तरीके से कैलकुलेट करोगे। तो उसके लिए सबसे पहले आपको एक सूत्र याद करना होगा, जो कि प्रतिशत का सिंपल सा आपको पता भी होगा, टेंथ में पढ़ करके आते हो। तो सूत्र हमारा है, आप कहोगे कि तत्व का प्रतिशत बराबर उस यौगिक में, जिस यौगिक की आप बात कर रहे हो, उस यौगिक में उपस्थित तत्व का कुल परमाणु भार अपॉन आणविक भार या अणुभार गुणा सौ। तो स्टूडेंट्स, आपको इस सूत्र की सहायता से क्या करना है, किसी भी यौगिक में उपस्थित विभिन्न प्रकार के तत्वों का प्रतिशत निकालना है। अब प्रतिशत निकालने के लिए आपको यहाँ पर दो चीज़ें पता होनी चाहिए, एक तो परमाणु भार और दूसरा आणविक भार, जो कि मैंने कैसे कैलकुलेट करते हैं ये पिछले वीडियो में बताया हुआ है। तो चलिए अब क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। मान लीजिए किसी ने आपसे कहा कि Na2SO4 में सोडियम का, सल्फर का और ऑक्सीजन का प्रतिशत बताइए कि कितना कितना है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको इन सभी तत्वों के परमाणु भार पता होने चाहिए और इन सब का जो योग होगा वो अणुभार भी आपको निकाल करके रखना है। तो सोडियम का जो परमाणु भार होता है वो होता है तेईस, सल्फर का होता है बत्तीस और ऑक्सीजन का होता है सोलह। वेरी गुड। तो अब एक तो टोटल कर लीजिए, Na2SO4 में आपके दो तो सोडियम है, एक आपका सल्फर है और चार आपके ऑक्सीजन है। तो एक सोडियम का तेईस, दूसरे का तेईस, सल्फर का बत्तीस और ऑक्सीजन के सोलह, सोलह, सोलह और सोलह। तो ये टोटल आपके आ जाएंगे तेईस और तेईस छियालीस प्लस बत्तीस प्लस चौंसठ, जिसका टोटल आप करोगे तो कितना जाएगा, वन फोर्टी टू आ जाएगा। तो अब आपके पास में अणुभार आ चुका है पूरा वन फोर्टी टू। सोडियम का कितना भार है टोटल वो आपके पास में आ चुका है छियालीस, सल्फर का कितना भार है वो बत्तीस है और ऑक्सीजन का कितना भार है, कुल भार जो यौगिक के अंदर उपस्थित है, एक परमाणु का तो सोलह होता है लेकिन Na2SO4 में चार ऑक्सीजन है तो आप कुल भार लेकर के चलोगे, कुल परमाणु भार जो कि कितना होता है चौंसठ होता है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो चलिए अब एक एक का प्रतिशत निकालते हैं।
सबसे पहले सोडियम की बात की जाए तो आप लिखोगे सोडियम का प्रतिशत बराबर, तो सोडियम का परमाणु भार जो था तेईस था, लेकिन सोडियम के दो परमाणु थे इसलिए मैं उसको दो से गुणा कर दूंगा, टोटल छियालीस हो जाएगा, अपॉन कुल अणुभार हमारा एक सौ बयालीस आया था गुणा में सौ। तो आपके पास में जब आप इस कैलकुलेशन को सोल्व करोगे तो आपके पास में आएगा थ्री टू पॉइंट फोर, यानी कि बत्तीस पॉइंट चार प्रतिशत। इसी तरह आगे बढ़ते हैं, सल्फर का प्रतिशत अगर वो आपसे कैलकुलेट करवाता है तो सल्फर का एक ही परमाणु था जिसका परमाणु भार बत्तीस होता है, अणुभार अपना उतना ही रहेगा one forty two into hundred. इस कैलकुलेशन को जब आप सोल्व करोगे तो आपके पास में आएगा बाईस पॉइंट फाइव फोर प्रतिशत। तो ये सल्फर का प्रतिशत आ गया फाइव फोर प्रतिशत, तो ये सल्फर का प्रतिशत आ गया। अब आपके पास में ऑक्सीजन का प्रतिशत निकालने के लिए दो रास्ते हैं, या तो आप सल्फर और सोडियम दोनों के प्रतिशत को ऐड करके क्या कर दो, हंड्रेड में से लेस कर दो, या फिर आप ऑक्सीजन का भी इसी प्रकार से निकाल लो जिस तरीके से आपने सोडियम और सल्फर का प्रतिशत संघटन निकाला है। तो चलिए ऑक्सीजन का भी निकाल लेते हैं। ऑक्सीजन का प्रतिशत बराबर आपके पास में ऑक्सीजन का टोटल है चौंसठ upon one forty two into hundred, तो ये आपके पास में जाएगा फोर्टी फाइव परसेंट। ठीक है, आप दूसरे तरीके से भी निकाल सकते थे कि हंड्रेड माइनस सोडियम का जो प्रतिशत था कितना था thirty two point four plus जो आपका सल्फर का प्रतिशत था वो कितना था आपका ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव फोर। ठीक है, इन दोनों को ऐड करके आपको लेस कर देना था किसमें से, हंड्रेड में से, तो आपका वापस से कितना आ जाता, फोर्टी फाइव परसेंट आ जाता। तो इस तरीके से भी कर सकते थे। एक एग्जाम्पल और देखते हैं, चलिए। अगला क्वेश्चन है, अगर वो आपसे पूछे C two H four O two, जो कि हमारा टेंथ में हम पढ़ करके आते थे एसिटिक अम्ल C S three C O H का भी सूत्र होता था, में कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का प्रतिशत कितना है। तो सबसे पहले तो हमें इसका अणुभार निकालना होगा। तो अणुभार निकालने के लिए इस अणुसूत्र में दो तो कार्बन है, चार हाइड्रोजन है और दो ही ऑक्सीजन है। तो एक कार्बन का कितना होता है बारह, दूसरे का भी बारह, हाइड्रोजन का एक होता है तो चार बार एक, और ऑक्सीजन का सोलह होता है। तो हमारे पास आ जाएगा कार्बन का टोटल चौबीस, हाइड्रोजन का टोटल चार और ऑक्सीजन का टोटल बत्तीस, जिसका टोटल करने पर कितना जाएगा सिक्सटी। तो अब हमारे पास पूरा अणुभार तो कितना आ गया सिक्सटी, साठ आ गया, जिसमें कार्बन का चौबीस है, हाइड्रोजन का चार है और ऑक्सीजन का बत्तीस है। अब हमें क्या करना है, इन सबका अलग-अलग प्रतिशत संघटन निकालना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले कार्बन का प्रतिशत लिखते हैं। तो कार्बन का प्रतिशत बराबर कार्बन का कुल अणुभार यहाँ पर कितना था, कार्बन का परमाणु भार तो होता है बारह और दो थे इसलिए बारह गुणा दो तो चौबीस हो जाएगा अपॉन साठ इंटू सौ। तो हमारे पास जब आप इस कैलकुलेशन को सोल्व करोगे तो आपके पास में सिंपल सा आ जाएगा कितना, चालीस प्रतिशत। आगे बढ़ते हैं, हाइड्रोजन का प्रतिशत। तो हाइड्रोजन का प्रतिशत हो जाएगा, टोटल चार हाइड्रोजन परमाणु थे इसलिए चार बटा साठ गुणा सौ। जब आप इस कैलकुलेशन को सोल्व करोगे तो आपके पास में आ जाएगा सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन। अब आपके पास में बच गया ऑक्सीजन का प्रतिशत। तो ऑक्सीजन का प्रतिशत निकालने के लिए आपको करना होगा, ऑक्सीजन थे दो परमाणु तो सोलह गुणा दो बटा साठ गुणा सौ। तो जब आप इस कैलकुलेशन को सोल्व करोगे तो आपके पास में कितना जाएगा, वेरी गुड, 53.3 प्रतिशत आपके पास में आ जाएगा। तो ये था स्टूडेंट्स कि किसी भी यौगिक में हमें अगर वो उपस्थित तत्वों का प्रतिशत संगठन पूछे कि किसी भी यौगिक में जो अलग-अलग प्रकार के तत्व उपस्थित हैं उनका प्रतिशत संगठन कितना होगा, तो आप इस सूत्र की सहायता से क्या कर सकते हो, कैलकुलेट कर सकते हो। अभी आगे आने वाले वीडियो में हमें क्या करना है, उल्टा करना है। जब वो हमें प्रतिशत देगा और सूत्र को नहीं बताएगा, यानी ये बता देगा कि एक आणविक सूत्र है, एक यौगिक है जिसके अंदर कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन जैसे तत्व उपस्थित हैं जिनका प्रतिशत इतना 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 है, तो बताइए उसका सूत्र क्या होगा। अभी हमने सूत्र से प्रतिशत निकालना सीखा, अब आगे वाले आने वाले वीडियो में हम प्रतिशत से सूत्र बनाना सीखेंगे। ठीक है, कोई भी प्रॉब्लम हो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। Think less, do more, be happy.